हेलो दोस्तों, एक नए चैप्टर में आपका स्वागत है। दोस्तों आज से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है ऐल्कोहॉल, फीनॉल एवं ईथर। दोस्तों इस चैप्टर का ये पहला video है और इसमें हम इसका इंट्रोडक्शन, ऐल्कोहॉल क्या होते हैं, फीनॉल क्या होते हैं, ईथर क्या होते हैं, इसके बारे में समझते हैं। देखिए video का एंड तक। दोस्तों मैंने organic chemistry का फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रखा है जिसका नाम था हैलोऐल्केन तथा हैलोऐरिन। इस चैप्टर का पूरे वीडियोस का एक प्लेलिस्ट का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप क्लिक करके उस चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद ये आपका हो जाएगा सेकंड organic chemistry की बात करूंगा। दोस्तों ऐल्कोहॉल तथा फीनॉल क्या होता है इसको समझते हैं, ईथर क्या होता है उसको समझते हैं। आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा हाइड्रोकार्बन नामक चैप्टर, जिसमें आपने हाइड्रोकार्बन में पढ़ा होगा कि यदि कोई भी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला जैसे C H three, C H two, C H three, ठीक है, ये हमारे पास में कोई भी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला है। इसी प्रकार से मैं यहाँ पर दो लिख देता हूँ, C H three, C H three, ठीक है, ये हमारे पास में तीन हाइड्रोकार्बन श्रृंखला है। इस हाइड्रोकार्बन श्रृंखला में मैं हाइड्रोजन को थोड़ा सा ओपन करके लिखता हूँ, यानी कि इसके ओपन स्ट्रक्चर बनाता हूँ। तो जो आपका हाइड्रोजन होता है वो कुछ इस प्रकार से जुड़ा होता है, ठीक है, आपको पता है। अब दोस्तों यदि मैंने इस हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित कर दिया, मतलब इस हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया और यहाँ पर मैंने एक समूह जोड़ दिया जो कि होता है OH, तो फिर ये बनने वाला पूरा यौगिक कहलाता है ऐल्कोहॉल। तो दोस्तों इस समूह को हम लोग कहते हैं ऐल्कोहॉल समूह। इस समूह को हम कहते हैं ऐल्कोहॉल समूह। हालांकि इसका नाम होता है हाइड्रोक्सिल। क्या नाम होता है इसका? हाइड्रोक्सिल, या समझने के लिए हम लिख सकते हैं ऐल्कोहॉल समूह, या हाइड्रोक्सिल भी लिख देता हूँ, ठीक है, हाइड्रोक्सिल समूह, हाइड्रोक्सी भी बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल भी बोलते हैं समूह। तो दोस्तों अब इसका नाम पहले क्या होता, अगर ये नहीं जुड़ा होता तो पहले क्या होता, तीन कार्बन है और सिंगल बॉन्ड है तो प्रोपेन नाम होता। अब क्या हो जाएगा, प्रोपेनॉल हो जाएगा, ऑल पीछे ऑल आ जाएगा, क्योंकि अल्कोहल का जो अनुलग्न होता है OH समूह का वो होता है दोस्तों ऑल, ठीक है, तो अनुलग्न क्या हो जाएगा, ऑल, तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपेनॉल। आ रही है बात समझ में? ओके, अब इसको हम लोग आगे समझते हैं, थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए। ये तो बात होगी अल्कोहल की। अब दोस्तों हम लोग समझते हैं यदि हमारे पास में कोई भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, जैसे फॉर एग्जांपल बेंजीन, बेंजीन आपको पता है प्रत्येक कोने पर कार्बन और एक हाइड्रोजन होते हैं, तो इस हाइड्रोजन को मैं बाहर लिख देता हूँ ऐसे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर किसी एक हाइड्रोजन को मैं प्रतिस्थापित करके उसकी जगह पर वापस से क्या जोड़ देता हूँ, OH, तो फिर ये कहलाता है दोस्तों फिनॉल। क्या कहलाता है आपका, फिनॉल। तो बेंजीन या एरोमेटिक होता है, इसके ऊपर अगर OH समूह जुड़ा होता है तो इसको बोलते हैं फिनॉल। यदि एलिफेटिक, इसको बोलते हैं एलिफेटिक, इसको बोलते हैं एरोमेटिक बंध संरचना। तो एलिफेटिक में अगर OH समूह किसी हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके, रिप्लेस करके उसकी जगह पर आ जाता है तो बनने वाला आपका कहलाएगा अल्कोहल। और अगर एरोमेटिक यौगिक है, इसमें हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके यदि OH समूह जुड़ जाता है तो उसको बोलते हैं फिनॉल। ठीक है, हालांकि हर एक के लिए फिनॉल नहीं होगा, बेंजीन के ऊपर OH, इसी को बोलते हैं फिनॉल। ठीक है, अगर यहाँ पर OH लगा होता या कोई समूह अलग लगा होता है तो फिर इसका अलग से नाम होता। ठीक है, अब यहाँ पर समझते हैं, ये हमारे पास में एक एलिफेटिक कंपाउंड और है। यदि दोस्तों इसमें मैं इसको ओपन करके लिखता हूँ थोड़ा, देखिए ध्यान से दोस्तों, ये हमारे पास में नॉर्मल प्रोपेन, ठीक है, जैसा हमने आगे देखा था वही है नॉर्मल प्रोपेन। अब इसमें क्या होता है, इसमें दोस्तों यदि इस हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन मान लेते हैं OCH3 समूह से होता है, इस हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन OCH3 समूह से होता है। एक मैं और एग्जांपल लिखता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखिए छोटा एग्जांपल लिखता हूँ दोस्तों, हमारे पास में नीचे है मैथेन। इस मैथेन में मान लेते हैं इस हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन OCH3 के द्वारा हुआ है। इस CH3 को मैं भी एक खोल के लिख सकता हूँ, ठीक है, ऐसे OCH3 के द्वारा हुआ है। तो फिर ये दोनों के दोनों आपके बनने वाले कंपाउंड होते हैं वो कहलाते हैं दोस्तों ईथर। क्या कहलाते हैं, ईथर। तो दोस्तों अब आप सोचेंगे कि दोनों में फर्क क्या है। अब फर्क समझो ध्यान से। ऑक्सीजन है, इसके इधर एक कार्बन है, ऑक्सीजन के इधर तीन कार्बन है। तो जो ऊपर ईथर बना है वो आपका कहलाता है दोस्तों असममित ईथर। हालांकि इसके हम वर्गीकरण में वही बात करेंगे, असममित ईथर, समान नहीं है। यहाँ पर समझना, ऑक्सीजन के इधर एक कार्बन है, ऑक्सीजन के इधर एक कार्बन है, तो ये जो बनने वाला ईथर है वो कैसा है, सममित ईथर है। कैसा है, सममित, सरल जिसको बोलते हैं, और इसको बोलते हैं मिश्रित या असममित। तीनों आपको समझ में आ चुके हैं। अब इनके सामान्य सूत्र की हम बात करते हैं। देखिए इसका आप मान सकते हो दोस्तों आर, बीच में ऑक्सीजन है और इसको आप मान सकते हो आर डैश। आर का मतलब होता है दोस्तों कार्बन श्रृंखला। आर का मतलब क्या होता है? कार्बन श्रृंखला। तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा सामान्य formula R O R dash, किसका? ईथर का। इसको आर मानो ओ आर डैश, इसको आर मानो ओ आर डैश, ठीक है। इसका क्या फॉर्मूला होता है? देखिए इसको बोलते हैं दोस्तों बेंजीन को एरिल, मैं इसको ऊपर लिखता हूँ, ठीक है। फिनॉल होता है, इस फिनॉल की हम बात करें तो फिनॉल होता है, इसमें जो एरोमेटिक होता है उसके बोलते हैं एरिल। एरिल के लिए लगाते हैं ए आर और ओ एच, तो इसको लगा देंगे ओ एच। तो ये आपका सामान्य फॉर्मूला लग जाएगा फिनॉल का। यहाँ पर अल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल में क्या होगा, कार्बन श्रृंखला के लिए हम क्या लिखते हैं आर, और ओ एच समूह के लिए ओ एच लिख देंगे सिंपल। तो ये बन जाएगा आपका अल्कोहल का सामान्य सूत्र। तो सामान्य सूत्र क्या हो जाएगा अल्कोहल के लिए आर ओ एच, आर का मतलब कार्बन श्रृंखला, ओ एच ओ एच समूह, फिनॉल ए आर का मतलब बेंजीन एरोमेटिक और ओ एच समूह, ठीक है। ईथर के लिए हो जाएगा आर ओ आर डैश। अब डेफिनेशन को पढ़िए ध्यान से दोस्तों। हम बात कर लेते हैं अल्कोहल और तथा फिनॉल की। Aliphatic aromatic, aliphatic aromatic hydrocarbon, पहले हाइड्रोकार्बन ही था। इसके हाइड्रोजन का परमाणु का प्रतिस्थापन, हाइड्रोजन परमाणु होता है इसका प्रतिस्थापन किससे होता है तो ओ एच, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सिल, ठीक है, समूह द्वारा होने पर प्राप्त प्राप्त यौगिक को, द्वारा होने पर प्राप्त यौगिक को अल्कोहल तथा फिनॉल कहते हैं। इसको सामान्य हम क्या कह सकते हैं, अल्कोहल, अगर नॉर्मल बोला जाए तो, प्रोपेनॉल नहीं लिखो तो अल्कोहल, ठीक है। ये इसके सामान्य सूत्र। ईथर की बात करें तो जब हाइड्रोकार्बन होता है, पहला हाइड्रोकार्बन था, इस हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन का प्रतिस्थापन एल्कोक्सी या एरिलोक्सी। दोस्तों हालांकि मैंने यहाँ पर एल्कोक्सी का ही बताया, एरिलोक्सी का नहीं बताया। इसमें क्या होता है समझना ध्यान से, मैं जगह तो बता देता हूँ। एरिलोक्सी का मतलब होता है दोस्तों बेंजीन होता है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़ करके आता, ऐसे ये होता है एरिलोक्सी। अब ये होता है किसी हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके जुड़ता। जैसे मान लीजिए हमारे पास में एक सी एच फोर है, ये वाला ही है, ठीक है। तो इसमें सी एच फोर में से यहाँ पर पहला हाइड्रोजन था, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन है। अब इस हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित कर देगा कौन सा आपका ओ बेंजीन या बेंजीन ओ, इसको बोलते हैं एरिलोक्सी। तो एरिलोक्सी समूह होता है, इस हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके ये इधर से जुड़ जाता। तो फिर ये आपका ईथर तो कहलाता, लेकिन ये आपका एरोमेटिक वाला कहलाता, ठीक है, जिसमें एरिलोक्सी ने प्रतिस्थापित किया है हाइड्रोजन को। एल्कोक्सी होता है वो तो आपको मैंने बता दिया, इसको बोलते हैं एल्कोक्सी समूह, एल्कोक्सी समूह, ठीक है, द्वारा प्रतिस्थापित होता है तो बने यौगिक को हम क्या कहते हैं, ईथर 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 कहते हैं। आ रही बात समझे? तो आप लोग इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे अल्कोहल का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ अल्कोहल। अल्कोहल का हम वर्गीकरण करते हैं। दोस्तों इसके वर्गीकरण में दो आधार है, हालांकि मैं चार्ट बना करके भी समझा सकता हूँ बट ज़्यादा हो जाएगा तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक एक आधार को लिख करके समझा देता हूँ। बाकी आपको दो आधार में बता देता हूँ कौन कौन से हैं वो। देखिए इसके दो आधार होते हैं। पहला आधार का नाम हो जाएगा दोस्तों OH समूह की संख्या के आधार पर, और सेकंड आधार हो जाएगा दोस्तों OH समूह से जुड़े कार्बन परमाणु के आधार पर। ठीक है, तो मैं इसको समझाता हूँ, इसके बाद हम लास्ट में इसको पढ़ेंगे। देखिए OH समूह की संख्या के आधार पर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, फिर इसके नाम आपको समझ में आ जाएंगे। देखिए ध्यान से। हाँ दोस्तों, आपके सामने यहाँ पर चार एग्जाम्पल लिखे हुए, समझना ध्यान से। इसमें आपको देख करके क्या पहचान कर सकते हो। देखिए पहले एग्जाम्पल में OH समूह होता है, इसकी संख्या एक है। सेकेंड एग्जाम्पल में OH समूह की संख्या दो है। तीसरे एग्जाम्पल में OH समूह की संख्या तीन है और चौथे एग्जाम्पल में OH समूह की संख्या चार है। आ रही है बस समझ में? और हमारा आधार भी वही है, OH समूह की संख्या के आधार पर। यदि दोस्तों OH समूह की संख्या कार्बन से या जो आपके एल्केन होते हैं उसमें जो OH समूह होता है उसने प्रतिस्थापन किया है बट वो संख्या में अगर एक है तो फिर ऐसे अल्कोहल को दोस्तों बोलते हैं मोनोहाइड्रिक अल्कोहल। ऐसे अल्कोहल को बोलते हैं दोस्तों मोनोहाइड्रिक अल्कोहल। मोनो मतलब एक, हाइड्रिक मतलब हाइड्रोक्सिल समूह। ठीक है, अगर दो है तो इसको बोला जाता है डाईहाइड्रिक अल्कोहल। यदि दोस्तों तीन OH समूह है तो इसको बोलते हैं ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल। यदि दोस्तों चार हैं या चार से ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं तो इसको बोला जाता है पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल। पॉली मतलब बहुत सारे, चार से ज़्यादा, तीन से ज़्यादा, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसके आधार पर फिर इनके कुछ अलग नाम है तो इसको समझ लेते हैं। डाईहाइड्रिक को अगर OH OH समूह दो कार्बन से इस प्रकार से जुड़े हुए हैं तो इसको बोला जाता है ग्लाइकोल, इसको ग्लाइकोल भी कहते हैं, ठीक है, डाईहाइड्रिक वाले को। अगर तीन ऐसे जुड़े हुए हैं, ट्राईहाइड्रिक वाले का नाम है ग्लिसरॉल, इसको ग्लिसरॉल, ये ग्लिसरॉल का सूत्र होता है, ठीक है, ग्लिसरॉल भी कहते हैं। पॉलीहाइड्रिक वाले को बोलते हैं मैनिटॉल, ठीक है, मैनिटॉल बोलते हैं इसको।
या सार्बिटोल बोलते हैं, मैनिटोल या सार्बिटोल, सार्बिटोल, ठीक है, ये बात होगी। ठीक है, आप लोग यहाँ पर समझ चुके होंगे कि इसका मतलब क्या हो गया। तो पहले आधार का मतलब होगा कि अगर OH समूह की संख्या एक मोनोहाइड्रिक, दो डाइहाइड्रिक, तीन ट्राईहाइड्रिक, चार तो हो जाएगा। इसको हालांकि टेट्राहाइड्रिक भी बोल सकते हैं, बट अगर इससे ज़्यादा है तो फिर हम क्या कह सकते हैं, इसको पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल भी कह सकते हैं। दोस्तों एक बात खास है इसमें, नोट बात है, हालांकि इसको हम बाद में पढ़ेंगे, ध्यान रखना, नोट बात है। नोट बात यह है दोस्तों कि एक ही कार्बन पर, अब यहाँ पर समझना, OH समूह इस कार्बन पर, ये OH समूह इस कार्बन पर है, बट दोस्तों यदि OH समूह होता है वो एक ही कार्बन पर है तो वो अस्थायी होता है। कैसे वो हम लोग समझते हैं। मान लेते हैं हम कार्बन श्रृंखला को क्या मानते हैं, हम लोग कार्बन श्रृंखला को हम मानते हैं सी एच थ्री, या आप मान सकते हो उसको आर सी, और इससे जुड़े हुए हैं कितने, दो OH समूह, ठीक है, और एक हाइड्रोजन जुड़ा होगा सी एच। ये ये स्थिति की बात कर रहा हूँ मैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ये अस्थायी होता है। कैसा होता है, अस्थायी होता है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों, ये जो आपके ओ एच ओ एच होते हैं इसमें से एस टू होता है वो बाहर रिमूव हो जाएगा और फिर ये आगे जा कर के क्या बनाएगा, तो आगे जाके बनाता है आपका आर सी डबल बॉन्ड के साथ में ये ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और एच, ये बनाता है एल्डिहाइड। क्या बनाता है, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड वाला चैप्टर है अपना, पढ़ेंगे आगे, ठीक है। एल्डिहाइड बनाता है कार्बोनिल समूह। अगर दोस्तों ये तो दो थे, यदि दोस्तों तीन होते तो फिर क्या होता, समझना ध्यान से। यदि दोस्तों तीन OH समूह होते तो फिर तो भाई साहब बात ही बंद खत्म हो गई, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा अस्थायी होगा। कैसा होगा, अस्थायी होता है, ठीक है। तो इस दौरान यहाँ पर एक आपका वापस से एस टू होता है वो बाहर निकल जाएगा, तो ये फिर क्या बनाएगा, R C O H C O H, और ये ऑक्सीजन होता है वो डबल बॉन्ड के साथ नीचे जुड़ जाएगा। तो ये बन गया दोस्तों R C double O H C double O H, जिसको हम बोलते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल।
कार्बोक्सिलिक अम्ल, तो ये कार्बोक्सिलिक अम्ल बन जाएगा। वापस से समझो इस बात को ध्यान से। नोट बात यह है कि एक ही कार्बन पर दो OH समूह अस्थायी होते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जल का अणु बाहर निकाल करके ये बनाते हैं कार्बोनिल और कार्बोक्सिलिक समूह बनाते हैं, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक अम्ल बना देंगे। ठीक है, मैं इस बात को लिखता हूँ। दोस्तों इसकी डेफिनेशन को पढ़िए ध्यान से। एक ही कार्बन पर दो OH समूह होते हुए संभव नहीं होते, एक ही कार्बन पर दो या दो से ज़्यादा होते तो संभव नहीं होते, क्योंकि वह कार्बन या यौगिक होता है अस्थायी होता है। दो समूह अगर उपस्थित हो तो H2 का विलोपन होता है, H2 बाहर निकल जाता है और कार्बोनिल, इसको बोलते हैं कार्बोनिल, कार्बोनिल हालांकि दो आते हैं, एक कीटोन भी आता है, समूह हो तो H2 का विलोपन होकर के कार्बोनिल व कार्बोक्सिलिक अम्ल, कार्बोनिल और कार्बोक्सिलिक अम्ल में बदल जाते या प्राप्त होते हैं। इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि एक ही कार्बन पर दो OH समूह होते हैं वो संभव नहीं होते। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो अस्थायी हो जाता है। लेकिन इसका एक अपवाद भी है, वो मैं समझा देता हूँ, फिर हम लोग आगे समझेंगे। इसका अपवाद आप लिख लेना, ठीक है। इसका अपवाद हो जाएगा दोस्तों chloral hydrate, chloral hydrate, chloral hydrate का फॉर्मूला होता है C C L three C H O dot S two O, ठीक है, C C L three C H O dot S two O. इसमें क्या होता है, ये जो जल का अणु होता है, ये जल का अणु उसमें से OH और एक H होगा, ये OH और आपका यहाँ से OH है ये वाला, ये एक ही कार्बन पर उपस्थित होते हैं। तो फिर फर्क क्या होता है इसको समझना ध्यान से। अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करूं तो दो कार्बन है, एक कार्बन को हम ऐसे बना देते हैं, एक कार्बन को ऐसे, इससे जुड़े हुए हैं तीन सी एल, एक सी एल, दो सी एल, तीन सी एल। इस कार्बन पर दो ओ एच होते हैं, दो एच समूह, ओ एच समूह एंड ओ एच समूह, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन जुड़ा होता है तो इसको ऑक्सीजन को पास में लिखेंगे बंद से, ठीक है। बाकी ये हाइड्रोजन होता है वो इस कार्बन से कनेक्ट होता है, ऐसा होता है स्थिति। दोस्तों फर्क इस ये होता है कि इस कार्बन पर दो ओ एच समूह हैं, लेकिन इस हाइड्रोजन होता है उसके पास में एक विद्युत ऋणी तत्व है, विद्युत ऋणी परमाणु है, जिसको हम बोलते हैं क्लोरीन। तो ये हाइड्रोजन क्या करता है, इसके आकर्षण के आकर्षण में आता है और आकर्षण में आकर के, क्योंकि दोस्तों जिसकी विद्युत ऋणता ज़्यादा होती है वो खींचने का काम करता है, तो Cl होता है इसकी विद्युतता ज़्यादा है तो ये H को क्या करता है, खींचता है, और विद्युत ऋणी तत्व और हाइड्रोजन के मध्य जो एक प्रकार से बंध बन जाता है और उस बंध को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बंध।
ठीक है, लेकिन ये एक ही अणु के अंदर है तो फिर इसको बोलेंगे दोस्तों अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध। इसको बोलेंगे अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध। सेम ऊपर में भी होगा, इस हाइड्रोजन और इस क्लोरीन के मध्य अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध बन जाता है। और आपको पता है हाइड्रोजन बंध बनने से ये दोस्तों अस्थायी हो जाएगा और फिर आपका एच टू ओ जो जल का अणु जिस प्रकार से निकल रहा था बाहर और कार्बोनिल और कार्बोक्सिलिक अम्ल बन रहे थे, उस प्रकार से ये क्लोरल हाइड्रेट होता है, उसमें से एच टू ओ बाहर नहीं निकलेगा क्योंकि इसके अंदर अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध उपस्थित होता है, इस कारण से। तो ये अपवाद था इसके अंदर। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत मैं लिख लेता हूँ, फिर स्क्रीनशॉट ले लेना। दोस्तों इसकी डेफिनेशन को पढ़ लीजिए। क्लोरल हाइड्रेट में, हाइड्रेट में एक ही कार्बन परमाणु पर, एक ही कार्बन पर दो OH समूह उपस्थित हो, होते हुए भी यह अस्थायी होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके अंदर अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध उपस्थित होने से यह अस्थायी हो जाता है। ठीक है, इस कारण से ये अस्थायी होता है। बाकी हाइड्रोकार्बन होते अस्थायी नहीं होते, अल्कोहल होते अस्थायी नहीं होते। आप इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम समझते हैं सेकेंड आधार। हाँ दोस्तों, सेकेंड हम पढ़ेंगे सेकेंड आधार OH समूह से जुड़े कार्बन परमाणु के आधार पर। इसके अंदर दोस्तों आपको तीन प्रकार देखने को मिलेंगे। इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कितने भागों में डिवाइड किया गया है? तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ठीक है, इसमें से पहला जो आता है इसका नाम है दोस्तों एल्किल अल्कोहल। सेकेंड आता है दोस्तों एलिलिक अल्कोहल, एलिलिक अल्कोहल, और लास्ट आ जाएगा बेंजिलिक अल्कोहल। अब मैं इनके एग्जाम्पल को लिखता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ, ध्यान से समझिए। दोस्तों यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए, देखिए ध्यान से। एल्किल अल्कोहल के अंदर समझिए, ध्यान से समझना इस बात को, ध्यान से ध्यान से। दोस्तों OH समूह होता है, ये OH समूह जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वह कार्बन दोस्तों किसी अन्य कार्बन से नहीं जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन से तो जुड़ा हुआ है लेकिन कार्बन से नहीं जुड़ा हुआ है। यहाँ पर समझना, OH समूह जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन यदि एक कार्बन से जुड़ा हो, सिंपल सी बात है, समझना ध्यान से। OH समूह जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन एक कार्बन से जुड़ा है या बिल्कुल नहीं जुड़ा हुआ है, तो फिर ऐसे अल्कोहल को दोस्तों बोलते हैं वन डिग्री अल्कोहल। हिंदी में बोले तो उसको बोलते हैं प्राथमिक अल्कोहल। वन डिग्री का मतलब होता है प्राथमिक अल्कोहल।
आ रही है बात समझे? समझिए आगे। OH समूह जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन दो कार्बन से कनेक्ट है। वापस से, OH समूह जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन दो कार्बन से कनेक्ट है, तो इसको हम बोलेंगे टू डिग्री अल्कोहल। इसको हिंदी में बोलते हैं द्वितीयक अल्कोहल। ठीक है, यहां पर समझिए, OH समूह जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन तीन कार्बन से कनेक्ट है। आ रही है बात समझे? तो इसको बोलेंगे थ्री डिग्री अल्कोहल, तृतीयक अल्कोहल। ठीक है, समझ रहे हो बात को? हाँ जी, ये तो समझ में आ गया आपको। एल्किल अल्कोहल के अंदर तीन बातें आएगी, one degree, two degree, three degree. OH जिस कार्बन पर जुड़ा है वो कार्बन एक कार्बन या बिल्कुल नहीं जुड़ा हुआ है, प्राथमिक, दो से जुड़ा हुआ है, द्वितीयक, तीन से जुड़ा है, तृतीयक। एलिलिक अल्कोहल के अंदर क्या होता है समझिए दोस्तों। इस कार्बन की मैं बात करूंगा तो इस कार्बन में ये है सिग्मा बंड, ये है सिग्मा बंड, इसमें दो बंड हैं जिसमें एक सिग्मा होगा एक पाई होगा। तो इस हिसाब से इस कार्बन का संकरण कौन सा होगा, तो इस कार्बन ने तीन सिग्मा बंड बना रखे, तो इस कार्बन का हम अगर संकरण निकालेंगे तो हो जाएगा sp2, तीन सिग्मा बंड के लिए। इसकी बात करें तो इसमें एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीन सिग्मा, इस हिसाब से इस कार्बन का संकरण कौन सा हो जाएगा, sp2। हालांकि इसका कोई हमको लेना देना नहीं, बता आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसकी बात, इसका लेना देना है बीच वाले की, तो इसका संकरण कौन सा है, sp2। इस कार्बन की बात करते हैं, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, तो इस कार्बन की बात करें तो इस कार्बन का संकरण है sp3। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी एक समझने की बात है, कार्बन कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड हो या जिसका संकरण sp2 हो, दो बातों से मैं समझाऊंगा। जिसका संकरण sp2 हो उसके अगले वाले कार्बन का sp3 संकरण हो, इससे अगर OH समूह जुड़ा होता है, या फिर आप इसको अलग एंगल से देखो, उधर से देखो, OH समूह उस कार्बन पर जुड़ा है जिस कार्बन का संकरण sp3 है, लेकिन उसके अगले वाले कार्बन का sp2 संकरण है, क्योंकि इसके कार्बन कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड है। तो इस प्रकार से बनने वाला जो अल्कोहल होता है, इस अल्कोहल को कहते हैं दोस्तों एलिलिक अल्कोहल। शॉर्ट में आप इसको एलिल अल्कोहल भी बोल सकते हो, एलिल अल्कोहल।
वापस समझो, OH होगा वो उस कार्बन पर जुड़ा हुआ है जिस कार्बन का संकरण sp3 है, लेकिन उसके अगले वाला कार्बन sp2 है। या फिर आप जिनके मध्य डबल बॉन्ड है उसके पास वाला कार्बन से अगर OH जुड़ा हुआ है तो एलिल अल्कोहल, ठीक है। सेम यहाँ पर होगा, बट ये एलिफेटिक था, ये एरोमेटिक हो जाएगा। इसके अंदर भी वही कंडीशन होगी कि OH होगा उस कार्बन से जुड़ा हुआ है जिस कार्बन का संकरण, इसका संकरण कौन सा हो जाएगा sp3, क्यों, एक सिग्मा दो तीन चार, ठीक है, तो इसका संकरण sp3 होगा, तो OH उसी से जुड़ा हुआ है जिसका संकरण sp3 है। लेकिन उसके अगला वाला कार्बन देखो, ये कार्बन यहाँ से जुड़ा हुआ है, इस कार्बन की बात करें कोने वाले की, तो इसमें एक सिग्मा, दो सिग्मा और एक पाई, सेम कंडीशन आ रही है इसके जैसी। ये जो आपका OH होता है इससे जुड़ा हुआ है, ये OH इससे जुड़ा हुआ है, ये वाला कार्बन इसको आप मान सकते हो कोने वाला, इसमें डबल बॉन्ड है तो एक पाई एक सिग्मा है। तो इस कार्बन की अगर मैं बात करूँ कोने वाले कार्बन की, तो इसका संकरण है sp2। तो आप इसमें देख सकते हो एरोमेटिक में OH समूह उस कार्बन पर जुड़ा है जिसका संकरण sp3 है, लेकिन उसके जस्ट आगे वाला कार्बन sp2 संकरण में है। तो अगर एरोमेटिक में ऐसा हो रहा है तो बेंजिलिक अल्कोहल, यदि एलिफेटिक में ऐसा हो रहा है तो एलिलिक अल्कोहल। आ रही बात समझे? शॉर्ट में आप इसको बेंजिल अल्कोहल भी बोल सकते हो। दोस्तों ये था इसका वर्गीकरण, किसका, अल्कोहल का वर्गीकरण। अब हम छोटा मोटा फिनॉल और ईथर का वर्गीकरण पढ़ लेते हैं, आप लोग इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब दोस्तों हम समझते हैं फिनॉल का वर्गीकरण, इसमें भी अल्कोहल के समान होगा, ठीक है, इसमें भी अल्कोहल होता है इसके समान होता है, अल्कोहल के समान। फिनॉल होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो सिंपल है, बेंजीन के ऊपर OH, सिंपल, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, फिनॉल। यदि बेंजीन के ऊपर OH तो है लेकिन वह OH संख्या में दो है, यदि बेंजीन के ऊपर OH तो है दोस्तों बट संख्या में तीन है, ठीक है। एक लास्ट अन्य है, थोड़ा सा इसका नाम अलग होगा। अगर OH एक ही है लेकिन एक आपका सी एच थ्री समूह जुड़ा हुआ है, तो हालांकि ये अलग है, इससे हमको कोई लेना देना नहीं है। लास्ट वाला समझना ध्यान से। अगर दोस्तों जो आपका एरिल होता है या बेंजीन होता है एरोमेटिक, उसके ऊपर OH समूह की संख्या एक है, तो फिर इसको अल्कोहल के समान क्या नाम देंगे, monohydric, monohydric phenol, monohydric.
आ रही है बात समझे, मोनोहाइड्रिक बोलेंगे इसको। दोस्तों यदि OH समूह की संख्या दो है तो इससे हम क्या बोलते हैं, डाईहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक फिनॉल, ठीक है। और अगर तीन है तो इसे हम क्या बोलते हैं, ट्राईहाइड्रिक, ट्राईहाइड्रिक। सिंपल है, बहुत आसान है। दो है तो डाई, तीन है तो ट्राई। बट अगर ऐसा होता है तो इसको बोला जाता है दोस्तों ऑर्थोक्रिसोल, इसका अलग सा नाम है ऑर्थोक्रिसोल, क्रिसोल। अब हम समझ लेते हैं ईथर का वर्गीकरण। ईथर के दो ही बातें, हालांकि आपको मैंने बता भी दिया था ईथर का वर्गीकरण, तो आगे दो ही तो हैं, कौन कौन से आपको पता है। एक को बोलते हैं सममित ईथर और एक को बोलते हैं असममित ईथर, ठीक है। एक को बोलते हैं सममित ईथर या इसको बोलते हैं सरल ईथर, और एक हो जाएगा मिश्रित या असममित ईथर। इसके मैं एग्जाम्पल बता देता हूँ, वही एग्जाम्पल। यदि दोस्तों, और ईथर का फॉर्मूला आपको पता है क्या था, ईथर का formula R O R dash, ठीक है। तो आर की जगह पर हम लोग ले लेते हैं सी एच थ्री, बीच में है ऑक्सीजन और फिर है सी एच थ्री, तो ये हो जाएगा सममित या सरल ईथर का, मतलब ऑक्सीजन के दोनों तरफ कार्बन की संख्या सेम। इसका एग्जांपल मैं ले लेता हूँ C H three C H two O C six H five, ठीक है। बेंजीन है, ध्यान रखना, सी सिक्स एच फाइव, और यहाँ पर दो ही कार्बन है, तो इधर ऑक्सीजन के इधर दो कार्बन, ऑक्सीजन के उधर सिक्स कार्बन, ठीक है। तो ये हो जाएगा सममित या सरल ईथर, ये हो जाएगा मिश्रित या सममित ईथर। अगर मैं इसके नामकरण की बात करूंगा तो डाई मेथिल ईथर बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, सामान्य नाम है इसका बोलेंगे डाई मेथिल, सी एच थ्री को मेथिल बोलते हैं, डाई मेथिल ईथर। और इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे एल्किल या एथिल बेंजीन या phenyl ether, ethyl phenyl ether, phenyl मतलब बेंजीन। हालांकि आपको आई यू पी सी नामकरण पढ़ाया उसमें बताया, ठीक है, सारी बातें। तो दो कार्बन के लिए एथिल, इसके लिए फेनिल या बेंजीन और ईथर, ठीक है, ऑक्सीजन आर ओ आर। तो दोस्तों ये था पूरा वर्गीकरण। अब हम समझेंगे नेक्स्ट video में अगला टॉपिक को, ठीक है, इसी चैप्टर का अगला टॉपिक होगा वो। तो ये video कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।